Hello everybody, welcome to KUMS kitchen. आज हम बनाएंगे chicken white gravy, लेकिन सबसे पहले हम बनाएंगे white gravy. उसको देख लेते हैं हम किस तरह से बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने ले लिया है टुकड़े काजू 250 ग्राम्स और 250 ग्राम्स हमने ले लिया है वाइट मगज यानी कि कलिंगर का बीज। इसको हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे, अच्छी तरह से हाथ से मसल मसल के धो लेंगे 2 से 3 पानी से, ताकि इसमें जितनी भी गंदगी और उसका मैल होगा वो पूरा अच्छी तरह से निकल जाएगा और जो ख़राब कचरा है वो ऊपर आ जाएगा, ताकि हम इसको निकाल देंगे। अब हम एक बर्तन में लेंगे आधा किलो प्याज और इसको टुकड़े में कट कर लेंगे। लेकिन ध्यान ये रखना है कि जो प्याज का ऊपर का हिस्सा जो सफ़ेद वाला है उसको हमको निकाल लेना है, वरना हमारा सालन का टेस्ट बहुत ख़राब होगा, यानी कि कड़वा हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने इसको रफली चॉप कर लिया है, कोई शेप या साइज़ नहीं है, बस अपने हिसाब से इसको मोटा मोटा हमको कट कर लेना है। और इसी बर्तन में हम ऐड कर देंगे जो हमने काजू और मगज को धोया था, और इसमें डाल देंगे खूब सारा पानी डूबे तक, ताकि इसमें अच्छी तरह से ये पक जाए। अब इसको हम बॉईल करने चढ़ा देंगे। इसको हम तकरीबन 15 से 20 मिनट तक बॉईल करेंगे ताकि काजू और मगज जो है अच्छी तरह से गल जाए और प्याज भी अच्छी नरम हो जाए। प्याज को उबालने का मकसद ये है कि प्याज जो है इसका जो तीखापन है वो इसमें ख़त्म कर देगा, तो white gravy का टेस्ट जो है इसमें बहुत अच्छा आएगा। और इसको उबलने के टाइम में जब फेस आएगा, जो झाग आएगी, उसको हमको निकाल देना है, वरना हमारा ग्रेवी का कलर जो है अच्छा नहीं आएगा, क्योंकि हमको white gravy चाहिए। तो इसका फेस जो है, देखिए आपको झाग जो नज़र आ रही है वो इसको निकाल लेना है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से और फ्री में मिलती रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर लिखिए। काजू, कलिंगर का बीज और प्याज जो है अच्छी तरह से उबल चुकी है। अब इसको पानी को हम फेंक देंगे, यानी कि छन्नी में डाल के इसको निकाल लेंगे। अब हमने लिया है चिकन बोनलेस 2 किलो, आप चाहे तो बोन के साथ भी बना सकते हैं। अब इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं 1 टेबलस्पून नमक, 2 नींबू का रस और हम ऐड कर दे रहे हैं इसमें तकरीबन 100 ग्राम अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही में इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं आधा किलो जितना दही। और इसको करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। अगर आप चाहें तो इसको ओवरनाइट मैरिनेट करें या 1 घंटा या आधा घंटा इसको ज़रूर मैरिनेट करें।
तो अच्छी तरह से ये हमने मैरिनेट कर लिया है और इसको हमने रख दिया था ओवरनाइट। तो हमारी चिकन बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है। चिकन अच्छे से मैरिनेट होगी तो बहुत जल्दी और बहुत सॉफ्ट ये गलती है। हमने जो काजू, मगज और प्याज को बॉईल करके रखा था उसका अब हम पेस्ट बना लेंगे और बहुत अच्छे से इसको फाइन पेस्ट बना के हमने तैयार कर लिया है। इसमें कम से कम पानी ऐड करके इसका पेस्ट बनाएं तो ये बहुत अच्छा पेस्ट बनके तैयार हुआ है। अब हमने एक बर्तन ले लिया है, इसमें हम डालेंगे 2 से 3 टेबलस्पून बटर और जैसे ही बटर मेल्ट होगा इसमें हम डाल देंगे 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का मसाला। अदरक लहसुन का मसाला यानी कि जिंजर गार्लिक पेस्ट की अगर रेसिपी चाहिए आपको तो आप आई बटन में क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगी। इसको हम अच्छी तरह से 1 से 2 मिनट तक भूनेंगे और उसके बाद हम ये पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से 15 से 20 मिनट तक हम इसको पकाएंगे और कंटिन्यू इसको हिलाते रहेंगे क्योंकि इसमें काजू है तो बहुत जल्दी ये नीचे लग जाएगा। और फ्लेम को लो करेंगे और 20 से 25 मिनट तकरीबन इसको कंटिन्यू हिलाते हुए हम इसको पकाएंगे। और जो मिक्सर के जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ था, थोड़ा हम पानी डाल के इसमें ऐड कर दिए हैं और इसको हिला हिला के अच्छी तरह से हमने पकाया है। तो ये ग्रेवी आप चिकन में भी यूज़ कर सकते हैं, मटन में भी यूज़ कर सकते हैं, पनीर में भी यूज़ कर सकते हैं, वेजिटेबल्स में भी यूज़ कर सकते हैं। तो अलग अलग तरीके से आप इसकी ग्रेवी तैयार कर सकते हैं। ये ग्रेवी का मैंने आपको बेस बताया है। ये ग्रेवी का बेस बनके बिल्कुल रेडी है। इसको आप अगर स्टोर करना चाहते हैं तो एयर टाइट कंटेनर में इसको ऊपर बटर लगा के रख दीजिए ताकि ऊपर पपड़ी ना जमे और 8 से 10 दिन तक इसको आप फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं। तो ये बेस तैयार हो गया है। चलिए अब हम इसकी बना रहे हैं वाइट chicken gravy. तो चिकन white gravy बनाने के लिए हमने ले लिया है 300 ग्राम्स ऑयल और इसमें ये चिकन जो हमने मैरिनेट करके रखा था वो ऐड कर दिया है और इसको करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। चिकन अपना पानी छोड़ेगा और चिकन अच्छी तरह से भुनने भी लगेगी और कंटिन्यू हम इसको चलाते रहेंगे ताकि अच्छी तरह से चिकन भुना जाए।
आप देख सकते हैं चिकन में पानी छूट गया है। अब इसको 5 मिनट के लिए हम इसको ढक के पकाते हैं। 5 मिनट हो चुके हैं, चिकन ने अपना अच्छा खासा पानी छोड़ दिया है। इसको हम अच्छी तरह से करेंगे मिक्स और चिकन का कलर भी आप देख सकते हैं कि चेंज हो चुका है। अब जो हमने ग्रेवी बनाई थी वाइट वाली, जो बेस बनाया है हमने, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप बेस बना के अलग से रखना चाहते हैं तो इस तरह से बनाएंगे, लेकिन अगर आप डायरेक्ट ग्रेवी बना रहे हैं तो इस तरह से पेस्ट बना के आप डायरेक्ट इसके अंदर डाल सकते हैं। आप पेस्ट बना के चिकन के अंदर डाल सकते हैं और इसी के अंदर इसको भून सकते हैं। अब हम करेंगे इसको अच्छी तरह से मिक्स और इसमें ऐड कर देंगे 1 मुट्ठी भर के कसूरी मेथी, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। गरम मसाले की रेसिपी अगर आपको चाहिए तो आप आई बटन में क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगी। और 40 हमने तेज़ हरी मिर्ची ली है, यानी कि 40 हरी मिर्ची तेज़ वाली लिए है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक मिर्ची कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और 1 टीस्पून हमने इसमें ऐड किया है काली मिर्च पाउडर। और इसको करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स और अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसको भूनेंगे। तकरीबन 10 मिनट तक हम इसको अच्छी तरह से भुने हैं और ढक के इसको 5 मिनट तक और इसको पकाया है। तो मसाला अच्छी तरह से भुन गया है, बिल्कुल भी अदरक लहसुन की स्मेल नहीं आ रही है और बहुत अच्छी तरह से ये बनके तैयार हो रहा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 लीटर पानी और इसको करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। अब ग्रेवी आपके ऊपर थोड़ा डिपेंड है कि आपको कितना गाढ़ा इसका ग्रेवी चाहिए, उसके हिसाब से आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी फ्लेम हमारा हाई पे है और ये अच्छी तरह से पक रहा है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा फ्लेम को करेंगे हम लो पे और 20 से 25 मिनट इसको हम अच्छी तरह से लो फ्लेम में पकने देंगे ताकि काजू का पेस्ट, मगज का पेस्ट अच्छी तरह से पक जाए और चिकन भी अच्छी तरह से गल जाए। आप चाहे तो इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं, हमने इसमें आलू ऐड नहीं किया है। 20 से 25 मिनट हमने इसको पकाया है। देखिए तेल ऊपर आ चुका है। जब 20 से 25 मिनट पका है तो तेल ऊपर आ चुका है। चिकन को चेक कर लेते हैं कि चिकन गली है कि नहीं। तो देखिए चिकन बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, बहुत ही मज़े से ये पक के तैयार हुई है। अब हम ऐड कर देते हैं बहुत सारी कोतमीर यानी कि धनिया पत्ती और फ्लेम को कर देते हैं हम बंद और इसको सर्व करते हैं। ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा, तो अपने हिसाब से ग्रेवी आप गाढ़ी या पतली रख सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़े की और बहुत ही लजीज ये ग्रेवी बनके तैयार हुई है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आपकी चिकन white gravy कैसे बनी। मैं कमेंट सबके पढ़ती भी हूँ और जवाब भी देती हूँ। So thank you very much.